दुनिया के 10 सबसे शांदार जहाज वर्टिकल बार, टॉप 10 मोस्ट लग्जूरियस क्रूज शिप्स नमस्ते दोस्तों, हमारे चैनल प्लानेट एडवेंचर में आपका स्वागत है आज हम आपको दिखाएंगे दुनिया के 10 सबसे शांदार जहाज तो चलिए, शुरू करते हैं Symphony of the Seas तैरता हुआ शहर पहले नमबर पर है Symphony of the Seas इसमें 2779 कमरे हैं, जहां 6680 लोग ठहर सकते हैं यह जहाज इतना विशाल है कि इसमें एक छोटे शहर की तरह सभी सुविधाएं मौजूद हैं यहां एक असली Central Park भी है और दुनिया का सबसे उंचा Water Slide Ultimate Abyss भी इस पार्क में हरे भरे पेड़ और पौधे हैं जो आपको एक प्राकृतिक अनुभव देते हैं इस जहाज में 20 से ज्यादा रेस्टोरेंट हैं हर रेस्टोरेंट में अलग-अलग प्रकार के वियंजन मिलते हैं जो आपकी स्वाद की इंद्रियों को त्रिप्त करेंगे आप पिज्जा खाओ या फिर फैंसी डिनर करो सब कुछ मिलेगा यहां के शेफ्स दुनिया भर के मशहूर हैं और वे आपको बहतरीन भोजन का अनुभव देंगे और हाँ, शॉपिंग के लिए भी बहुत कुछ है यहां एक बड़ा शॉपिंग मॉल है जहां आप ब्रांडिट कपडे, जुएलरी और अन्य सामान खरीच सकते हैं इस जहाज में एक थीटर भी है जहां आप ब्राडवे स्टाइल शो देख सकते हैं यह शो इतने शांदार होते हैं कि आपको लगेगा कि आप न्यूँ यॉर्क के किसी थीटर में बैठे हैं सिंफनी ओफ दे सीज एक दम बढ़िया चॉइस है यहां आपको हर बो सुविधा मिलेगी जो आप एक लगजरी वेकेशन में चाहते हैं बस आपको थोड़े ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ेंगे लेकिन यकीन मानिए यह अनुभव आपके जीवन का सबसे यादगार अनुभव कोगा Symphony of the Seize पर बिताए गए फल आपको हुमेशा याद रहेंगे रात में यह जहाज और भी कुपसूरत लगता है रोशनी से जगमगाता हुआ Symphony of the Seize एक सपनों की दुनिया जैसा प्रतीत होता है यहां की night life भी बहुत शांदार है आप बार में जाकर ड्रिंक्स का आनंद ले सकते हैं या फिर live music सुन सकते हैं यहां हर रात एक नई party होती है अगर आप relax करना चाहते हैं तो यहां एक शांदार spa और wellness center भी है यहां के spa treatments आपको पूरी तरह से परोताजा करतेंगे फिटनेस के शौकीनों के लिए यहां एक modern gym भी है जहां आप अपनी fitness routine को जारी रख सकते हैं बच्चों के लिए भी यहां बहुत सारी activities है यहां एक बड़ा play area है जहां बच्चे खेल सकते हैं और मज़े कर सकते हैं कुल मिलाकर Simply of the Seas एक ऐसा अनुधर है जिसे आप कभी में पूल पाएं यह एक तैटा व्याश्य है जो आपको हर वो सुवधर और आनंद देता है जिसके आप कलपना कर सकते हैं Harmony of the Seas एमजा ही एमजा यह जहाज अपने आप में एक अद्भुत अनुभव है अब बात करते हैं दूसरे नंबर के जहाज की जिसका नाम है Harmony of the Seas यह जहाज अपने विशाल आकार और शांदार सुवधाओं के लिए जाना जाता है यह Symphony of the Seas का भाई है बस थोड़ा छोटा है लेकिन सुवधाओं में कोई कमी नहीं है इस जहाज का सबसे खास हिस्सा है इसका Water Park यहाँ पर आप और आपके परिवार के लिए धेर सारी मस्ती और रोमांच है इसमें तीन Water Slide है एक Flow Rider है जो आपको सर्फिंग का अनुभव देता है और बच्चों के लिए एक पूल भी है बच्चे यहाँ घंटों खेल सकते हैं और आप निश्चिन्थ होकर आराम कर सकते हैं इस जहाज में एक शांदार थीटर है जहां आप Broadway स्टाइल शो देख सकते हैं ये शो इतने बहतरीन होते हैं कि आपको लगेगा आप किसी बढ़्धे शहर के थेटर में है 20 से ज्यादा रेस्टरेंट हैं जहां आप दुनिया भर का खाना खा सकते हैं हर रेस्टरेंट का अपना एक अलग थीम और मैनू है जो आपको एक अनोखा अनुभव देता है Harmony of the Seas भी एकदम बरिया चॉइस है यहां पर आपको हर वो सुवधा मिलेगी जो आप एक लगजरी कुरूज से उम्मीद करते हैं चाहे वो शांदार कमरे हो या फिर अद्वुत मनोरंजन के साधन यहां सब कुछ है तो अगर आप एक यादगार छुट्टी की तलाश में हैं तो Harmony of the Seas आपके लिए एक बेहतरीन विकल्प है Queen Mary 2 Royal तैरता महल यह जहाज अपने आप में एक चलता फिरता महल है जो आपको एक अद्वितिय अनुभव प्रदान करता है अब बात करते हैं Queen Mary 2 की जो की एक दम राजा महाराजाओं जैसा जहाज है इस जहाज की भव्यता और शान देखते ही बनती है यहां आपको हर कोने में Royalty का एहसास होगा इसमें आपको एक शानदार Ballroom मिलेगा जहां आप डांस कर सकते हैं यह Ballroom इतना भव्य है कि यहां पर डांस करना एक सपने जैसा लगता है यहां की लाइटिंग और सजावट आपको किसी राजमहल की याद दिलाएगी इस जहाज में दुनिया की सबसे बड़ी लाइब्रेरी है जो किसी जहाज पर बनी है और इसमें 8000 से ज्यादा किताबे है अगर आप किताबों के शौकीन है तो यह जगह आपके लिए स्वर्ग से कम नहीं होगी यहां पर आपको हर प्रकार की किताबे मिलेंगी चाहे वो फिक्शन हो या नॉन फिक्शन खाने पीने के लिए यहां 10 से ज्यादा रेस्टोरेंट है हर रेस्टोरेंट में आपको अलग-अलग प्रकार के व्यंजन मिलेंगे यहां पर आप भारतिय, चाइनीज, इटालियन और भी कई प्रकार के व्यंजन का आनंद ले सकते हैं और हां, अगर आप अपने आपको थोड़ा दुलार करना चाहते हैं, तो इस जहाज में एक शानदार स्पा भी है यहां पर आप विभिन्न प्रकार के स्पा ट्रीटमेंट का आनंद ले सकते हैं, जो आपको पूरी तरह से तरोताजा कर देंगे आपके लिए एक दम बढ़िया चॉइस है, यह जहाज आपको एक ऐसा अनुभव देगा जिसे आप कभी नहीं भूल पाएंगे तो अगर आप एक रॉयल और लगजरी अनुभव चाहते हैं, तो क्वीन मेरी टू पर सवार होना न भूले चैप्टर चार, टाइटल, नौवीजन ब्लिस, स्पीड का जुनूम, बॉडी अब बात करते हैं नौवीजन ब्लिस की, जो कि उन लोगों के लिए एक दम बढ़िया जहाज है जिन्हें तेज रफतार पसंद है इसमें एक असली गो कार्ट रिसिंग ट्रैक है, इस जहाज में एक वाटर पार्क है, जिसमें दो वाटर स्लाइड है और बच्चों के लिए एक पूल है इस जहाज में एक बहुत बड़ा शॉपिंग मॉल है, जहां आपको दुनिया भर के ब्रैंड मिल जाएंगे बीस से ज्यादा रेस्टरेंट हैं, जहां आप दुनिया भर का खाना खा सकते हैं नौर्वीजन ब्लिस आपके लिए एक दम बड़िया चॉइस है अब बात करते हैं MSC मेरविगलिया की, जो की उन लोगों के लिए एक दम बड़िया जहाज है जिन्हें टेक्नोलोजी पसंद है इसमें एक डिजिटल स्काइडोम है, जो पूरी तरह से LED स्क्रीन से बना हुआ है इस जहाज में एक बड़ा स्विमिंग पूल है और एक बड़ा शॉपिंग मॉल भी है खाने पीने के लिए यहाँ 12 से ज्यादा रेस्टोरेंट है MSC मेरविगलिया आपके लिए एक दम बड़िया चॉइस है अब बात करते हैं सिलेबरिटी एज की जो की अपने आप में एक दम अनोखा जहाज है इसमें एक मैजिक कार्पेट है जो जहाज के बाहर निकलता है और आपको समुद्र के उपर ले जाता है इस जहाज में एक बड़ा स्विमिंग पूल है और एक बड़ा शॉपिंग मॉल भी है खाने पीने के लिए यहां 29 से ज्यादा रेस्टोरेंट है सिलेबरिटी एज आपके लिए एक दम बड़िया चॉइस है चैप्टर साथ टाइटल एड़नोवा परियावरण का ख्याल अब बात करते हैं एड़नोवा की जो कि परियावरण के लिए एक दम सही जहाज है ये जहाज पूरी तरह से एल एंजी से चलता है इस जहाज में एक बड़ा स्विमिंग पूल है और एक शानदार थीटर भी है खाने पीने के लिए यहाँ सत्रह से ज्यादा रेस्टुरेंट है एड़नोवा आपके लिए एक दम बड़िया चॉइस है इतालवी अंदाज अब बात करते हैं कॉस्टा स्मिराल्डा की जो की एक दम इटालियन स्टाइल का जहाज है इसमें आपको एक खूबसूरत पियाजा मिलेगा इस जहाज में चार स्विमिंग पूल है जिनमें से एक इंफिनिटी पूल भी है इस जहाज में एक बड़ा शॉपिंग मॉल है जहां आपको इटालियन और इंटरनेशनल ब्रैंड मिल जाएंगे खाने पीने के लिए यहां 16 से ज्यादा रेस्टोरेंट है कॉस्टा स्मिराल्डा आपके लिए एक दम बढ़िया चॉइस है चाप्टर 9 डिजनी ड्रीम बच्चो का स्वर्ग अब बात करते हैं डिजनी ड्रीम की जो की बच्चों के लिए एक दम बढ़िया जहाज है इसमें आपको मिकी माउस, मिन्नी माउस और दूसरे डिजनी केरेक्टर मिलेंगे इस जहाज में एक शांदार वाटर पार्क है, जिसमें वाटर स्लाइड है, एक फ्लो राइडर है और बच्चों के लिए एक पूल भी है इस जहाज में एक शांदार थेटर है, जहां आप डिजनी शो देख सकते हैं खाने पीने के लिए यहां बहुत कुछ है. डिजनी ड्रीम आपके लिए एकदम बढ़िया चॉइस है. चैप्टर दस रॉयल प्रिंसेस समुद्र पर चलने का मज़ा और अंत में बात करते हैं रॉयल प्रिंसेस की, जो कि अपने आपने एकदम खास जहाज है. इसमें एक कांच का रास्ता है जो समुद्र के उपर से जाता है. इस जहाज में एक बड़ा स्विमिंग पूल है और एक शानदार थीटर भी है. खाने पीने के लिए यहां बहुत कुछ है. रॉयल प्रिंसेस आपके लिए एक दम बरिया चॉइस है. ओत्रो खत्म हुआ सफर. तो दोस्तों, ये थे दुनिया के दस सबसे शानदार जहाज. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो, तो लाइक और शेर जरूर करें. और हाँ, हमारे चैनल प्लानेट एडवेंशर को सबस्क्राइब करना न भूलें. धन्यवाद.